हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Jobs in Shorts पे। आज मैं फिर से हमेशा की तरह एक बार नई vacancy की जानकारी लेकर आपके सामने आया हूं, जो कि हमारे पास निकल कर आई है government medical college and hospital Chandigarh की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये vacancy है GMCH Chandigarh recruitment 2022, जिसे कि एक सौ उनहत्तर Senior Resident और Junior Resident पोस्ट के लिए जारी किया गया है। इसके लिए सैलरी आपको सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से लेकर सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी, जबकि जॉब लोकेशन आपका चंडीगढ़ ही रहेगा दोस्तों। और बात करें इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन मोड क्या रहेगा, तो इसके लिए आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, यानी आप इस फॉर्म को ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही तरीके से भर सकते हो। तो आइए दोस्तों, इस vacancy के बारे में डिटेल में बातें कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, vacancy डिटेल की बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज। तो Senior Resident के लिए हमारे पास 105 पोस्ट है, कैजुअलिटी मेडिकल ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है, रेसिडेंट एनेस्थेसिस्ट के लिए तीन पोस्ट है, रेसिडेंट पैथोलॉजिस्ट के लिए दो पोस्ट है, डेमोन्स्ट्रेटर के लिए 25 पोस्ट है, लेडी मेडिकल ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है, मेडिकल ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है, इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर के लिए दो पोस्ट है, जबकि Junior Resident के लिए 29 पोस्ट है। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो जिन कैंडिडेट्स ने MBBS, post graduation degree, diploma, MSc, MD, MS, DNB, MSc या फिर एमएस कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो senior resident, casualty medical officer, resident anaesthetist, resident pathologist के लिए जिन कैंडिडेट्स ने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री कर रखा है, एमएस कर रखा है, एमडी कर रखा है, एमडीएस कर रखा है, डीएम कर रखा है या डीएनबी कर रखा है, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। जबकि डेमोन्स्ट्रेटर, लेडी मेडिकल ऑफिसर और मेडिकल ऑफिसर के लिए जिन कैंडिडेट्स ने MBBS, post graduation degree, diploma, MSc in medical कर रखा है, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर बात करें दोस्तों इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर के लिए, तो इसके लिए जिन कैंडिडेट्स ने एमबीबीएस या पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है, वो सारे कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। वहीं Junior Resident की बात करें तो जिन कैंडिडेट्स ने एमबीबीएस या फिर बीडीएस कर रखा है, वो सारे कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर सैलरी डिटेल्स की बात कर ले पोस्ट वाइज, तो senior resident, casualty medical officer, resident anaesthetist, resident pathologist को मिल जाएगी सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी, जबकि डेमोन्स्ट्रेटर को मिल जाएगी सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं बात करें lady medical officer, medical officer, emergency medical officer और Junior Resident को, तो इनके लिए छप्पन हज़ार एक सौ रुपये सैलरी रखी गई है। अगर बात कर ले दोस्तों एज लिमिट यानी आयु सीमा की, तो कैंडिडेट की उम्र 45 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए 1 जनवरी 2022 से पहले तक। और अगर आयु सीमा हम लोग पोस्ट वाइज बात कर ले तो senior resident, casualty medical officer, resident anaesthetist और रेसिडेंट पैथोलॉजिस्ट के लिए मैक्सिमम 45 वर्ष रखी गई है, जबकि demonstrator, lady medical officer, medical officer और इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर के लिए आयु सीमा मैक्सिमम 37 वर्ष रखी गई है। वहीं अगर बात करें Junior Resident की, तो इनके लिए मैक्सिमम आयु सीमा 30 वर्ष ही रखी गई है। एज रिलैक्सेशन दोस्तों ओबीसी कैंडिडेट्स को 3 साल का मिल जाएगा, जबकि एससी st कैंडिडेट को 5 साल का मिल जाएगा। अगर एप्लीकेशन फी की बात करें तो सारे जनरल कैंडिडेट और ओबीसी कैंडिडेट को पे करना होगा पाँच सौ रुपये, जबकि एससी st कैंडिडेट को पे करना होगा दो सौ पचास रुपये। वहीं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं लगेगी, यानी उनके लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जबकि फी पेमेंट की मोड दोस्तों कंप्लीटली ऑनलाइन रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों रिटन टेस्ट और इंटरव्यू बेस्ड होगा। और अगर अंत में हम बात कर लें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो ये फॉर्म भरने की प्रक्रिया एक नवंबर 2022 से स्टार्ट होगी, जो कि 15 नवंबर 2022 को खत्म हो जाएगी। अगर बात कर लेते हैं ऑफलाइन फॉर्म के लिए लास्ट डेट क्या होगा, तो जो कैंडिडेट ऑफलाइन मोड में एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं उनके लिए लास्ट डेट 19 नवंबर 2022 रखा गया है, यानी 19 नवंबर 2022 से पहले तक आपकी फॉर्म रिस्पेक्टिव एड्रेस पे पहुंच जानी चाहिए। और अगर बात कर ले दोस्तों रिटन टेस्ट डेट की, तो इस vacancy में सबसे अच्छी बात है दोस्तों कि एग्जामिनेशन की डेट भी आपको बता दी गई है। Senior Resident के लिए 23 और 25 नवंबर को exam होगा, जबकि casualty medical officer resident anaesthetist के लिए 23 नवंबर को exam होगा। रेजिडेंट पैथोलॉजिस्ट के लिए 25 नवंबर को exam रखा गया है, जबकि डेमोन्स्ट्रेटर के लिए 24-25 नवंबर 2022 को exam रखा गया है। Lady medical officer, medical officer और इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर के लिए exam डेट 24 नवंबर रखा गया है, जबकि Junior Resident के लिए 24 और 25 नवंबर को exam कंडक्ट करवाया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी डिटेल्स समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है या क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही एक बात और मैं आपको बता दूं कि इस vacancy से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उस पर क्लिक करके दोस्तों आप अपने फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हो और साथ ही नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे youtube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप हमसे पहले से जुड़े हुए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमें कमेंट करें जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलता हूं दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।